सो हेलो ट्रेडर, कैसे हैं आप सभी? आज की वीडियो में हम फिर से लाइव ट्रेडिंग करने वाले हैं और आज हम फिर से Finnifty में ट्रेडिंग करेंगे। एंड आज है Finnifty की एक्सपायरी, यहाँ पर आज Finnifty की एक्सपायरी है। एंड अगर मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पर आज Finnifty की एक्सपायरी है और इसका अगर हम जो भी है पीसीआर रेशो देखें तो अभी जीरो पॉइंट छिहत्तर के करीब है। वैसे यार पीसीआर रेशो इतना काम करता नहीं है और मैं खासकर पीसीआर रेशो देखता नहीं हूँ क्योंकि ये डेटा मतलब चेंज होता रहता है, अपडेट होता रहता है, तो इसलिए इस पर ज़्यादा फोकस नहीं करना चाहिए मेरे हिसाब से। वैसे ठीक है, थोड़ा बहुत पता चल जाता है, लेकिन इतना ये परफेक्ट नहीं है कि आपको बता दे। हाँ, ये पीसीआर रेशो जैसे कि अब जीरो पॉइंट छिहत्तर है ना, तो ये थोड़ा सा नेगेटिव है, है ना। अगर ये एक से ऊपर होता ना, एक पॉइंट दस होता, एक पॉइंट पंद्रह होता, तो मार्केट मतलब कि एक अप ट्रेंड में या फिर एक पॉजिटिव वे में चल रहा है अभी। लेकिन अभी अगर ये अठहत्तर छिहत्तर पर है, जीरो पॉइंट छिहत्तर, तो एक से अगर नीचे है तो हम इसको नेगेटिव ही मानेंगे। वैसे मार्केट ऊपर जा सकती है, नीचे आ सकती है, ऐसे चल सकती है, इसलिए पीसीआर रेशो देखकर ट्रेडिंग फ़िलहाल तो मैं नहीं करता और नहीं करनी भी चाहिए हमें, ठीक है ना। बात करते हैं ऑप्शन ओपन इंटरेस्ट की। चलो ओपन इंटरेस्ट एक बार चेक कर लेते हैं। और वैसे तो एक्सपायरी, जैसे कि देखो आज एक्सपायरी है Finnifty की, तो अब क्या होगा अगर मैं आपको दिखाऊं, कल के दिन मूवमेंट मिल चुकी है। कल के दिन काफ़ी अच्छी खासी, देखो ये ट्रेंड लाइन है, बिल्कुल ट्रेंड लाइन के नीचे गई तो थी मार्केट, लेकिन यहीं से एकदम परफेक्ट बाइंग आई है। ये ट्रेंड लाइन मैंने पहले से ही ड्रॉ करके रख रखी है, ये अगर आपने करके रख रखी होगी तो आपने ये मूव पकड़ा होगा। और देखो किस तरीके से स्विंग बनाकर मार्केट ने अच्छे तरीके से भाई साहब ब्रेक, कितनी भयंकर मूवमेंट दी है और फिर नीचे भी आ गई है। अब बात करते हैं हमें सपोर्ट और असिस्टेंस निकालना है तो वो कैसे निकालेंगे हम। उसको निकालने के लिए सबसे पहले आपको देखना पड़ेगा मार्केट का स्ट्रक्चर। जैसे कि ये हमने पहले से ही लाइन ड्रॉ करके रख रखी है, ट्रेंड लाइन। ये जो ट्रेंड लाइन है ये हमने पहले से ही ड्रॉ करके रख रखी है। ये हमारे लिए एक मोस्ट स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम कर रहा है, क्योंकि देखो देखोगे ना तो यहाँ पर मार्केट सस्टेन्स करती है लेकिन वो नीचे जा ही नहीं पाती है, एकदम से बाइंग। इस इसी तरीके से कल भी ये शायद ये इसी तरीके से हुआ था, थोड़ा सा नीचे आई थी मार्केट और एकदम बाइंग आ गई। ऐसा एक बार नहीं कई बार हो चुका है, जब भी सपोर्ट पर आती है तो बहुत भयंकर बाइंग आती है, है ना। तो अभी आ, हमें इसी तरीके से काम करना है। वैसे मार्केट ने नेगेटिव क्लोजिंग दी है अगर आप देखोगे, और तो कुछ एम पैटर्न सा यहाँ पर भी बन रहा है। तो अगर मैं यहाँ से बाइंग करूँगा, मान के चलो मेरी यहाँ से बाइंग बनेगी, तो सबसे पहली बाइंग तो भाई अपने ट्रेंड लाइन से ही बनेगी। यहाँ पर इस लेवल में आए, ये आठ सौ के आसपास आए, आठ सौ के आसपास आए तो बढ़िया है। एंड यहीं कहीं से अगर ये पॉजिटिव कैंडल बनती दिखती है यहाँ पर, तो यहाँ पर एक बाइंग बन सकती है बढ़िया सी। एक्सपायरी तो है ही आज, और देखेंगे कैसा आ, कैसे टारगेट मिलता है, कितनी मूवमेंट मिलती है। एक्सपायरी में थोड़ा सा मतलब ट्रेडिंग करनी नहीं चाहिए, लेकिन चलो आज देखेंगे। आज हम ज़ीरो टू हीरो ट्रेड करने की कोशिश करेंगे, हो सके तो आ, थोड़ा सा अगर वो दो बजे के करीब करे ना तो अच्छा रहता है, क्योंकि वहाँ पर टाइम वैल्यू है ना वो ख़त्म हो जाती है, थोड़ा सा इंट्रेंसिक वैल्यू बच जाती है, टाइम वैल्यू थोड़ी बहुत बचती है और ख़त्म हो जाती है, तो इतना थोड़ा सा रिस्क नहीं रहता अगर हम इन द मनी में लेते हैं तो, ठीक है ना। लेकिन कोई दिक्कत नहीं, आज हम ओटीएम में करेंगे ट्रेडिंग और एक्सपायरी में थोड़ा सा ज़ीरो टू हीरो ट्रेड करने की कोशिश करेंगे। आज देखेंगे कि क्या होगा, ठीक है ना। मैंने कभी किया नहीं है, आज करने की कोशिश करेंगे। आ जाएगा तीन सौ चार सौ क्वान्टिटी, तीन दो तीन हज़ार रुपये इन्वेस्ट होंगे बस, और कुछ नहीं। इतना रिस्क तो हम ले सकते हैं, लेकिन आज ये हम जो भी है करके देखेंगे किस तरीके से क्या होता है। अब अभी हमारे लिए जो भी रेसिस्टेंस का काम करेगा वो ये लेवल करेगा जो कि है चौबीस हज़ार के आसपास, क्योंकि मार्केट ने यहीं पर स्विंग बनाया है और डबल टॉप बनाए हैं। अगर आप देखोगे तो ये डबल टॉप क्रिएट हुए हैं, उसके बाद मार्केट नीचे आ रहा है, तो यहाँ से हम बाइंग सोच सकते हैं। यहाँ से अगर ये मार्केट यहाँ ऊपर जाएगा तो यहाँ से थोड़ा बाइंग करना मेरे हिसाब से थोड़ा रिस्की हो सकता है, क्योंकि पास में ही रेसिस्टेंस है। अगर आप देखोगे, हाँ नीचे की तरफ आए, यहाँ पर कोई पॉजिटिव कैंडल फॉर्म हो तो यहाँ से अपनी एक बाइंग बन सकती है। तो यहाँ से जब भी आएगी ना मार्केट, तो यहाँ पर एक बड़ी मूवमेंट मिलेगी, छोटी मोटी मूवमेंट नहीं, बढ़िया एकदम फायर मूवमेंट मिलती है जब भी ये इसके आसपास आती है, ठीक है ना। तो सीधा सा सिंपल सा स्ट्रक्चर अगर मैं आपको दिखाऊं वन डे के टाइम फ्रेम में, वन डे के टाइम फ्रेम में अगर आप देखोगे तो ये वाली ट्रेंड लाइन फॉलो कर रही है मार्केट। ये ऊपर की साइड है, ये नीचे की साइड है। अभी क्या हो रहा है, मार्केट ने बढ़िया कैंडल बनाई है एकदम, तो हमें सिर्फ और सिर्फ इस कैंडल के जो कैंडल की ओपनिंग है ना उसका सपोर्ट मानना है, और इस कैंडल के जो हाई लगाया है उसको रेसिस्टेंस मानना है। फिलहाल इस कैंडल का रेसिस्टेंस हमारे लिए रेसिस्टेंस का काम करेगा, जो इसका कैंडल के हाई है, और इस कैंडल का जो लो है ना वो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, और ओपनिंग है वो भी हमारे लिए सपोर्ट का काम करेगा, जो कि 800 का लेवल है। ट्रेडर आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक ऐसे व्हाट्सएप ग्रुप के बारे में बताना चाहता हूं जहां पर आपको 30 से 40 यहाँ तक कि 80% गेन देखने को मिल सकता है। ये व्हाट्सएप ग्रुप दोस्तों टॉप एनालिसिस सहदेव राजपूत की तरफ से चलाया जा रहा है। उनकी स्पेशलिस्ट ये है कि वो आपको बुलिश मार्केट फाइंड करके अच्छी अच्छी अपॉर्चुनिटी, ऐसे स्टॉक आपको बताए जाते हैं जो कि 30 से 40 यहाँ तक कि 80% गेन दे सकते हैं। खास बात यह है कि ये सेबी रजिस्टर्ड है और इनकी जो प्रोफेशनल टीम है उनके थ्रू भी आपको काफ़ी अपडेट न्यूज़ वगैरह या फिर ऐसे स्टॉक आपको बताए जाते हैं जो कि फ्यूचर में चलकर या फिर शॉर्ट टर्म में अच्छा खासा रिटर्न दे सकते हैं, और काफ़ी आपको ट्रेडिंग टेक्निक भी आपको यहाँ पर बताई जाती है। तो मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो जल्दी से जाइए ग्रुप को ज्वाइन करें।
ठीक है ना। ये मैंने आपको पहले ही बता रखा है। और मार्केट इस चैनल में चल रही है, अगर आप देखोगे तो इस चैनल में चल रही है किस तरीके से, ठीक है ना। जब तक इस चैनल के अंदर रहेगी तो ऐसा ही रहेगा। अभी मार्केट यहाँ से रिजेक्शन लेके नीचे की तरफ आ रही है, फिर से मार्केट ने सपोर्ट लिया है, तो हो सकता है इस तरीके से ये स्विंग बनाकर इस ट्रेंड लाइन को फिर से छूने की कोशिश करे। तो यहाँ से अपनी एक बाइंग बनेगी अगर मार्केट यहाँ पर आएगी, ठीक है ना। और देखेंगे, मैं आपको ओपन इंटरेस्ट दिखा दूँ तो यहाँ पर अगर मैं चौबीस हज़ार के लेवल पर बताऊँ तो यहाँ पर लगभग तिरपन हज़ार ओ आई है एंड इधर छब्बीस हज़ार इकसठ बयालीस सबसे जो स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है चौबीस हज़ार का, उसके बाद है स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस हमारे लिए वो है दो सौ का। तो ये दोनों स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है। अगर ये टूटेगा चौबीस हज़ार का लेवल तो चौबीस हज़ार पचास और चौबीस हज़ार सौ का जो भी ओपन इंटरेस्ट है वो थोड़ा पैनिक में आकर शॉर्ट कवरिंग करेगा और तो मार्केट सौ, फिर अगर यहाँ पर भी मार्केट नहीं डटता है ऊपर आता है तो फिर सौ का ओपन इंटरेस्ट भी यहाँ पर पैनिक में आ जाएगा और शॉर्ट कवरिंग आएगी तो मार्केट दो सौ तक आ सकता है। लेकिन हो सकता है आज ना आए, कल आए, परसों आए, लेकिन ये ओपन इंटरेस्ट सिर्फ आज तक ही है, ठीक है ना, क्योंकि आज एक्सपायरी है तो ख़त्म हो जाएगा। और ओपन इंटरेस्ट पर इतना बिलीव नहीं करना है कि ये तिरपन हज़ार है तो ये इससे ऊपर नहीं जाएगी, जा सकती है, बिल्कुल जा सकती है। ओपन इंटरेस्ट भी ट्रैप हो सकता है। ओपन इंटरेस्ट को हम इतने ज़्यादा उसमें नहीं लेना है कि ये काम ही करेंगे, करते तो हैं लेकिन ये कभी-कभी करते हैं, एक्सपायरी के दिन तो खासकर बिल्कुल नहीं करते हैं। तो इनको भी तो डर लगता है यार, ये सेलर हैं, इनको भी तो डर लगता है मार्केट में, इनका भी एसएल है, इनका भी टारगेट है, इनका भी एसएल है, इन्हें भी इन्हें भी पता है कब हमें सेल करना है, कब बाय करना है, है ना। तो सब है, सब चीज़ सबको डर लगता है मार्केट में, सेलर को भी बायर को भी। ऐसा नहीं कि सेलर को नहीं लगता है, सेलर को तो ज़्यादातर लगता है खासकर। तो ये कुछ सिस्टम है। अगर मैं सपोर्ट की बात करूँ तो सीधा सपोर्ट आठ सौ पर ही है, जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है आठ सौ पर ही है। आठ सौ का लेवल टूटेगा तो मार्केट आराम से छः सौ, छः सौ पचास तक जाने की कोशिश करेगी। आठ सौ का लेवल टूटते ही सस्टेंस करनी चाहिए आठ सौ के नीचे, तो बढ़िया स्विंग बने, उसके बाद सीधा सात सौ और सात सौ, छः सौ पचास तक मार्केट जा सकती है। तो ये फ़िलहाल लेवल है, ओपन इंटरेस्ट है और लेवल मैंने आपको बता दिए हैं, ये अपने लेवल है। पंद्रह मिनट के चार्ट फ्रेम में कैसे क्या करना है देखो, पंद्रह मिनट के चार्ट फ्रेम में ये ही हमारा हमारे लिए सपोर्ट का काम करेगा, ये फ़िलहाल रेसिस्टेंस का। एंड जब तक इसके अंदर मार्केट रहेगी, जैसे कि अगर मार्केट फ्लैट ओपन हो गई और यहीं पर चल रही है, ना ऊपर जा रही है ना नीचे, तो इस तरीके से मार्केट सुकड़ जाएगी। फिर फिर हो सकता है दो बजे के करीब मार्केट एक ऊपर की तरफ मूवमेंट दे दे, ऐसा भी हो सकता है, या फिर नीचे की तरफ, ठीक है ना। इस जोन में जब तक मार्केट रहेगी तो ट्रैपिंग ज़्यादा रहेगी और कुछ खास मज़ा नहीं आएगा, टाइम डीके लगेगा ओनली। टाइमिंग हो, हो चुका है अभी आठ बज के उनसठ मिनट, यानी नौ बजने वाले हैं। चलो देख लेते हैं प्री ओपनिंग मार्केट की कैसी हुई है। प्री ओपनिंग अगर मैं बताऊं आपको कैसी होगी तो प्री ओपनिंग मार्केट की पॉजिटिव होगी, क्योंकि गिफ्ट निफ्टी पॉजिटिव है ना, तो इसलिए थोड़ा दस पॉइंट या फिर पंद्रह पॉइंट इस तरीके से आपको पॉजिटिव थोड़ा सा दिख सकती है निफ्टी। अगर गिफ्ट निफ्टी से मैं थोड़ा सा बता रहा हूँ, मुझे कुछ खास इसमें पता नहीं है, लेकिन हाँ गिफ्ट निफ्टी पॉजिटिव रहती है तो पॉजिटिव ओपन होने के चांसेस है, और वो नेगेटिव पॉजिटिव ही रहे ये कोई गारंटी नहीं है, ठीक है ना। बस ये कुछ ही सेकंड बाकी है, अभी पता चल जाएगा। गिफ्ट निफ्टी, गिफ्ट निफ्टी के हिसाब से पॉजिटिव है, नेगेटिव है देखो, आ, हाँ पॉजिटिव है, चलो कोई दिक्कत नहीं है। हाँ ये पॉजिटिव क्लोज होगी ना तो गिफ्ट निफ्टी के हिसाब से पॉजिटिव की इसकी क्लोजिंग होनी चाहिए, मतलब कि प्री ओपनिंग पॉजिटिव होना चाहिए। तो अभी देखो पॉजिटिव ही है, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि गिफ्ट निफ्टी पॉजिटिव थी ना, इसी कारण से ये पॉजिटिव ओपन हुई है। चलो अब देखते हैं बैंक निफ्टी लगभग नौ बज के सात मिनट के आसपास प्री ओपनिंग होगी बैंक निफ्टी और फिन निफ्टी की। निफ्टी की नौ बजे हो चुकी है, ठीक है ना। ओके, मैं आपको अपडेट करता हूँ इसकी प्री ओपनिंग पर। सो ट्रेडर अगर आप अभी देखोगे तो मार्केट नौ सौ हो चुकी है और ओपन देखो कहाँ पर हुई है। यहाँ पर गैप अप मार्केट ओपन हुई है एंड थोड़ा सा मार्केट को डिसीजन लेने दीजिएगा। नेक्स्ट मार्केट का रेसिस्टेंस ये स्विंग रहेगा। अभी देखते हैं मार्केट यहाँ पर किस तरीके की परफॉर्मेंस करता है। है तो रेसिस्टेंस ये, अब दिक्कत ये है देखने बाकी ये है कि ये यहाँ पर सस्टेंस कर पाता है, ये फिर इस तरीके से ये ऊपर जाएगा इस तरीके से, फिर ये यहाँ से रेसिस्टेंस लेगा, देखना ये बाकी है। थोड़ा सा इंतज़ार करते हैं, अभी ट्रेड लेने की कोई जल्दबाजी बिल्कुल नहीं है कि अभी ट्रेड लेनी है, थोड़ा सा इंतज़ार करते हैं। मैं देखता हूँ कि किस तरीके का सेटअप अभी बन रहा है, उसके हिसाब से जो भी हम फिर ट्रेड लेंगे, ठीक है ना। इंतज़ार करते हैं अभी थोड़ा, मार्केट को जा रही है ऊपर तो जाने देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, इंतज़ार करेंगे थोड़ा सा, देखते हैं मार्केट किस तरह की जो भी है कंडीशन में है अभी। अभी कॉल में बाइंग नहीं आ, कर सकते हैं हम, ठीक है ना, और देखेंगे कैसी सिचुएशन बनेगी। सो ट्रेडर यहाँ पर हमने एक छोटी सी ट्रेड ली है कॉल में। अगर आप देखो तो यहाँ पर देख सकते हो लगभग जो क्वांटिटी है दो सौ पच्चीस और काफ़ी सस्ता प्रीमियम प्राइस और जो भी है ओटीएम में हमने बाई किया है। और इसमें जो मैं एस एल लूँगा वो वन के का लूँगा और टारगेट इसमें अपना तीन के से पाँच के के बीच में होगा, ठीक है ना। वन के का एस एल मैं इसमें लूँगा। यहाँ पर हमने ये ट्रेड ली है, इसका लॉजिक मैं आपको बताऊँगा क्यों मैंने यहाँ पर कॉल में बाइंग की है। काफ़ी ज़्यादा चांसेस है ऊपर जाने के। वैसे नेगेटिव कैंडल फॉर्म हुई है तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन हाँ एक रिस्क मैं यहाँ पर ले सकता हूँ, ठीक है ना। तो मैं आपको अपडेट करता हूँ जैसे ही यहाँ पर जो भी कुछ होता है।
सो, अगर आप यहाँ पर देखोगे तो अपना अभी सात पॉइंट तीन चार पॉइंट का यहाँ पर एसएल चल रहा है। अभी मेरे लिए सपोर्ट का काम ये कर रहा है, अगर मार्केट इसके नीचे जाएगी तो मैं सेल कर दूंगा और टारगेट इसमें अपना आज का हाई तक रहेगा। काफ़ी ज़्यादा चांसेस है, देखते हैं। एंड मैंने काफ़ी दूर का प्रीमियम प्राइस बाई किया है। आ, अगर मैं आपको इन्वेस्टमेंट दिखाऊं तो टोटल इन्वेस्टमेंट आप देख सकते हैं, ओनली चार के यहाँ पर टोटल इन्वेस्टमेंट है। 225 क्वांटिटी मैंने बाई की है सत्रह अठारह रुपये के प्रीमियम प्राइस पर। आज के दिन दिक्कत ये है कि यहाँ पर टाइम दिक्कत ज़्यादा लगेगा, बस यही दिक्कत है। इसके नीचे जाएगा तो मैं सेल कर दूंगा, ज़्यादा एसएल देने का कोई फ़ायदा नहीं है। और फिर एक दो बजे के करीब, एक बजे के करीब हम ट्रेड करने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से क्या होता है एक्सपायरी में, ठीक है ना। अब ट्रेडर यहाँ पर अपना देखो ऐसे लेट हो चुका है, एकदम नीचे की तरफ स्पाइक आया था तो इस कारण से वन थाउजेंड के ऊपर एसएल चला गया था, तो मैंने भाई एग्जिट कर दिया, ज़्यादा देर रुकने का कोई फ़ायदा नहीं है। एंड देखो सपोर्ट तो मार्केट ले रही है, लेकिन देखते हैं क्या सिचुएशन बनती है। एक तो अपना ऐसे लेट हो गया है, है ना। ज़्यादा आज ट्रेड नहीं करेंगे क्योंकि आज कोई फ़ायदा नहीं है ना। मैंने आपसे कहा ना कि ये साइडवेज चल सकती है, कल के दिन क्या हुआ है आपको पता होगा, मूवमेंट अच्छी मिली थी तो आज साइडवेज ये चला सकते हैं। देखेंगे डिसीजन, अगर इसकी कैंडल की क्लोजिंग ऐसी ही हो जाती है, पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में मैं आपसे बात करता हूँ, पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में अगर इस कैंडल की क्लोजिंग बिल्कुल ऐसी ही हो जाती है तो यहाँ पर एक पुट में एंट्री बनेगी, बिल्कुल सेम ऐसी ही कैंडल की क्लोजिंग हो जाती है तो, तो यहाँ पर एक पुट में एंट्री बनेगी। चलो मैं पुट में एक ट्रेड और लूँगा और फिर दो बजे के करीब लूँगा। अभी एक पुट में ट्रेड ले लेता हूँ मैं, काफ़ी दूर का प्रीमियम प्राइस मैं बाय करने की कोशिश कर रहा हूँ। ये मैंने ढाई सौ क्वान्टिटी बाय कर ली है, ठीक है ना। ये मैंने ढाई सौ क्वान्टिटी बाय कर ली है जिसमें प्रॉफिट वगैरह आप देख सकते हैं, ठीक है ना। हाँ, कैंडल की क्लोजिंग बिल्कुल अच्छी हुई है, तो ये कैंडल जब बनती है तो मार्केट के नीचे आने के चांसेस थोड़े से ज़्यादा रहते हैं। अभी आप देख सकते हैं ढाई सौ क्वान्टिटी है और कितना प्रॉफिट एंड लॉस चल रहा है। तो ये कैंडल बनती है तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस रहते हैं। पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में अगर आप देखोगे तो मार्केट नीचे आए। ये वाली कैंडल जो बीच में बनी है ना, ये जब भी बनती है तो मार्केट नीचे आता है, ठीक है ना। तो देख ले, बेशक आप देख लेना, कोई दिक्कत नहीं है, अच्छे तरीके से नीचे आएगी मार्केट, यहाँ पर आएगी। सो ट्रेडर अगर आप देखोगे तो मार्केट देखो नीचे आ रही है, जैसा कि मैंने कहा था, और अपनी ट्रेड में प्रॉफिट भी चल रहा है। लेकिन ये कब तक रहेगा कुछ पता नहीं है, क्यों? क्योंकि आज एक्सपायरी है और टाइम डी के बहुत ख़तरनाक तरीके से लग रहा है, ठीक है ना। इतना मैं कह नहीं सकता ये प्रॉफिट कब तक दिखेगा, लॉस भी हो सकता है, प्रॉफिट भी हो सकता है। लेकिन हाँ, आज कुछ ना कुछ आपको सीखने को ज़रूर मिलेगा कि एक्सपायरी में ट्रेडिंग बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। हाँ, ये सेटअप तो बढ़िया है, नीचे आना चाहिए। इस कैंडल की क्लोजिंग हो चुकी है, बढ़िया। मतलब जो बीच वाली कैंडल है ना, ये तब भी बनती है तो मार्केट नीचे आता है, काफ़ी ज़्यादा चांसेस रहते हैं।
ठीक है ना। इंतज़ार करिएगा और देखिएगा किस तरीके से मार्केट यहाँ पर आज के दिन वर्क कर रही है। कुछ खास मोमेंट नहीं है आज के दिन। सो ट्रेडर अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पर देखो कितने अच्छे तरीके से मैनिपुलेशन मैनिपुलेट हुआ है। देखो <laughs> सब कुछ हाँ माना कि यहाँ पर ये सपोर्ट था और सपोर्ट पर ये कैंडल बनी थी। चलो एक नेगेटिव कैंडल बनी थी, उसके बाद दूसरी भी नेगेटिव कैंडल देखो यहाँ पर बनाई गई है। उसके बाद दूसरी नेगेटिव कैंडल फॉर्म होने के बावजूद मार्केट फिर एक बड़ी कैंडल देखो बनाई है। तो एक्सपायरी के दिन ऐसा होता है, मतलब कि जिस तरी जिस तरफ मार्केट दिखाती है ना कि मैं इस तरफ जाऊंगी, उस तरफ ना जाकर उल्टा साइड मार्केट जो भी है कर देती है। अब यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन सेलर ट्रैप हुए होंगे, क्यों? क्योंकि यहाँ का ओपन इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा था, काफ़ी ज़्यादा बायर ट्रैप हुए होंगे, जैसे कि मैं हो गया। अब इस ट्रेड में मेरा सात सौ बासठ का एस एल गया, टोटल एस एल आप देख सकते हैं। ये क्या हो रहा है आप देख सकते हैं। इस तरीके से मार्केट में जब ये हम ट्रेड करेंगे तो कभी भी प्रॉफिट में नहीं हो सकते, बहुत ज़्यादा लॉस हो सकता है इस तरीके की मार्केट में, क्योंकि जिस तरफ मार्केट दिखाती है नेगेटिव कैंडल फॉर्म करती है, उस तरफ मार्केट जाती ही नहीं है। आप देख सकते हो किस तरीके से क्या हुआ है। यहाँ से अगर मैं कॉल की बाइंग कर लेता तो ये नेगेटिव कैंडल फॉर्म हो गई, फिर सेकंड भी नेगेटिव कैंडल फॉर्म हो गई, दो दो हो गई। तो इस कंडीशन में हम कैसे यहाँ पर सस्टेंस कर सकते हैं? हाँ माना कि ये लेवल है भाई, लेवल काम करते हैं, इतना मुझे पता है कि लेवल के नीचे नहीं गई। अगर हम इस लेवल के एसएल, इसका एसएल रखते तो हाँ यहाँ पर हमारा जो भी है प्रॉफिट हो सकता था। तो लेवल काम करते हैं, यहाँ पर ये कैंडल वगैरह काम नहीं करती है, ठीक है ना। तो और आगे मैं जो भी है ट्रेड करने की कोशिश करूँगा और फिर मैं आपको अपडेट करता हूँ। वैसे ट्रेडर अब ट्रेड करने का यार कोई फ़ायदा नहीं है मेरे हिसाब से। देखो यार नियम, अगर हम नियम से काम करेंगे ना तो शायद प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन सकते हैं, वरना देखो नियम तो ठीक है अपना दो के का ही मैं ज़्यादा से ज़्यादा ऐसा लेता हूँ। हाँ कभी-कभी हो जाता है तीन चार पाँच हो जाता है, कभी-कभी दिक्कतें हो जाती है, लेकिन देखो दो के का एस एल अपना हो चुका है। हाँ ये मेरी गलती है कि मैंने यहाँ पर देखिए, देखो यार मैं ट्रैप हो गया, ये चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, नहीं कोई भी यूट्यूबर यार बताता नहीं है अपनी जो भी है कमजोरियाँ, कमजोरी नहीं है, मैं इसको क्या बोलूँ यार कि मार्केट ने देखो यार मैनिपुलेट किया है यहाँ पर। आप खुद ही बताइएगा अगर आप कैंडलस्टिक पैटर्न के बारे में जानते हैं। हाँ लेवल की मैं जो भी है रिस्पेक्ट करता हूँ भाई, लेवल काम करते हैं, लेकिन कैंडल आपको ट्रैप कर देगी, तो कैंडल ने मुझे ट्रैप कर दिया है। तो इससे प्लीज़ कुछ सीखिएगा, कोई नेगेटिव डिसीजन मत ली, ली, लीजिएगा मेरी तरफ, मेरी तरफ से, है ना भाई। हो जाती है यार सबसे गलतियाँ, और आपने देखा भी होगा लाइव कि किस तरीके से मार्केट ने यहाँ पर मैनिपुलेट मुझे किया है, ठीक है ना, आपने दे, देख भी लिया होगा। सो कोई दिक्कत नहीं है यार, देखो नियम के हिसाब से तो के का एस एल हो गया, अब ट्रेड नहीं करूँगा, और दो अपनी ट्रेड हो चुकी है, ठीक है ना।
कितना मैंने कैपिटल यूज़ ही नहीं किया आज, चार हज़ार के लगभग कैपिटल मैंने यूज़ किया था, ज़्यादा किया ही नहीं है, क्योंकि एक्सपायरी के दिन कैपिटल यूज़ करना मैं बोलता हूँ बहुत बेकार है। क्योंकि देखो आप कैसे चली है मार्केट, यहाँ से नीचे आई है, चलो ठीक है यहाँ से नीचे सपोर्ट लिया है, पर यहाँ पर ट्रैप कर दिया बिल, बिल्कुल, है ना। कोई सेटअप कोई स्विंग वगैरह कुछ काम यार करता नहीं है एक्सपायरी वाले दिन, ठीक है ना। और आपको तो पता है फिन निफ्टी की शायद इससे एक एक्सपायरी और है तो फिर मौका नहीं मिलेगा किस ऑपरेटर को ट्रैप करने का, क्योंकि मंथली एक्सपायरी होगी ना, फिर फिर मंथ में एक्सपायरी होगी, दो ही एक्सपायरी मिलेगी, तो मौका है अभी ऑपरेटर के पास दो एक्सपायरी, एक तो ये हो गई, एक और है दो एक्सपायरी में, तो वो कर रहा है ट्रैपिंग, उसके बाद फिर मौका नहीं होगा, क्योंकि जिसके पास पैसा है वो कुछ भी कर सकता है। अगर उसे मार्केट की नॉलेज नहीं है ना, उसके पास पैसा है करोड़ों में, तो वो मार्केट को हिला सकता है कहीं से भी। तो इसी कारण से ये होता है। ये देखो यहाँ पर है ना, लेवल तो काम करते हैं वही, देखो लेवल काम करते हैं, ठीक है ना। तो बहुत बहुत धन्यवाद आज की वीडियो में बस इतना ही, मैं ये आपको दिखाना चाहता था एक्सपायरी में क्या हो सकता है, ठीक है ना। तो ऐसा अपना गया है, कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। जय श्री कृष्णा सभी को, bye bye, tata, see you.